सुप्रभात प्यारे विद्यार्थियों, आज हम नौवीं कक्षा की हिंदी की पूरक पठन की पुस्तक संचयन भाग एक से हामिद खान नामक पाठ पढ़ेंगे। इस पाठ के लेखक एस के पोटेकाट जी हैं। आइए पहले हम लेखक का जीवन परिचय जान लेते हैं। लेखक का जीवन परिचय। मलयालम के प्रसिद्ध कथाकार एस के पोटे का पूरा नाम शंकरन कुट्टी पोटेकाट था। उनका जन्म केरल के कोझिकोड में हुआ था। इंटरमीडिएट की पढ़ाई पूरी करके वे साहित्य सृजन में लग गए। कथाकार का अर्थ होता है कहानी लिखने वाला और साहित्य का अर्थ होता है गद्य और पद्य के वे ग्रंथ जिनमें ज्ञान संबंधी स्थायी विचार लिखे जाते हैं और सृजन का अर्थ होता है रचना करना। तो मलयालम के प्रसिद्ध कथाकार एस के पोटे का पूरा नाम शंकरन कुट्टी पोटेकाट था और उनका जन्म केरल के कोझिकोड नामक स्थान में हुआ था। जैसे ही इनके इंटरमीडिएट की पढ़ाई पूरी हुई, वैसे ही ये साहित्य सृजन में लग गए, यानी कि साहित्य की रचना में लग गए। पोटेकाट की कहानियों में किसान और मजदूरों की आह और वेदना का सजीव चित्रण हुआ है। इसके साथ साथ जाति, धर्म और संप्रदाय से परे मानवीय सौहार्द को उभारने में पोटेकाट जी को पूरी सफलता मिली है। उनकी कहानियों से विश्व बंधुत्व और भाईचारे का संदेश मिलता है। पोटेकाट जी की कहानियों की विशेषताएं। पोटेकाट जी की कहानियों में किसानों और मजदूरों के जो आह है, मतलब कि जो दुख दर्द है, उनका जीता जागता चित्रण देखने को मिलता है। इसके साथ साथ जाति, धर्म और संप्रदाय से परे मानवीय सौहार्द को उभारने में पोटेकाट जी को पूरी सफलता मिली है। मतलब कि पोटेकाट जी के लिए सभी जाति, धर्म और संप्रदाय एक समान है। ये इनमें किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करते। उनके कहानियों से विश्व बंधुत्व और भाईचारे का संदेश मिलता है। जो इनकी कहानियाँ होती हैं उससे हमें विश्व बंधुत्व यानी कि भाईचारे की भावना का संदेश मिलता है। पुरस्कार। कथाकार पोटेकाट को साहित्य अकादमी तथा ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उनकी कहानियों का विश्व के अनेक भाषाओं में भी अनुवाद हुआ है। प्रमुख कृतियाँ प्रेम शिशु, विषकन्या और मुडु पडम।
पुरस्कार। कथाकार पोटेकाड जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार और ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया है। और जो इनकी कहानियाँ हैं, उनकी कहानियों का विश्व की अनेक भाषाओं में भी अनुवाद हुआ है, मतलब कि ट्रांसलेशन हुआ है। इनकी प्रमुख रचनाएँ इस प्रकार हैं। पहली रचना है प्रेम शिशु, दूसरी विषकन्या और तीसरी मुडु पडम। आइए अब पाठ की तरफ बढ़ेंगे। हमारे देश में विभिन्न धर्मों और विभिन्न समुदायों के लोग रहते हैं। विभिन्न धर्मों और विभिन्न समुदायों के होने के बावजूद भी सभी लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। परंतु कभी-कभी भ्रम और अलगाव के कारण कुछ गलतफहमियां हो जाती हैं। ये गलतफहमियां कैसे दूर हो सकती हैं? ये गलतफहमियां एक दूसरे को समझकर, प्रेम भाव से और मिलजुल कर रहने से दूर की जा सकती हैं, जैसा कि प्रस्तुत पाठ हामिद खान में दर्शाया गया है कि लेखक एस के पोटेकाड जी ने जब तक्षशिला में एक मुसलमान के होटल में खाना खाया तो उसके मालिक उसके मालिक को विश्वास ही नहीं हुआ कि वह एक हिंदू है और एक हिंदू उनके होटल में कैसे खाना खा सकता है, क्योंकि तक्षशिला में, जो कि पाकिस्तान में है, वहाँ पर हिंदू मुसलमान के वहाँ पर हिंदू मुस्लिम एक दूसरे के घर नहीं जाते, उनके तीज त्योहार में भी शामिल नहीं होते। तो लेखक ने उसे बताया कि हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हम सब एक दूसरे के तीज त्योहार में शामिल होते हैं। आइए इसके बारे में विस्तृत जानकारी इस कहानी के माध्यम से प्राप्त करेंगे। हामिद खान, तक्षशिला, पाकिस्तान में आगजनी। समाचार पत्र की यह खबर पढ़ते ही मुझे हामिद खान याद आ गया। मैंने भगवान से विनती की, हे भगवान, मेरे हामिद खान की दुकान को इस आगजनी से बचा लेना। अभी दो साल ही तो बीते हैं जब मैं तक्षशिला के पौराणिक खंडहर देखने गया था। एक और कड़कड़ाती धूप, दूसरी ओर भूख और प्यास के मारे बुरा हाल हो रहा था।
रेलवे स्टेशन से करीब पौन मील की दूरी पर बसे एक गाँव की ओर निकल पड़ा। तो लेखक यहाँ बता रहे हैं, तक्षशिला में आगजनी। समाचार पत्र की यह खबर पढ़ते ही मुझे हामिद खान याद आ गया। एक सुबह लेखक समाचार पत्र पढ़ रहे थे। तो जैसे ही उन्होंने यह खबर पढ़ी, तक्षशिला में आगजनी मतलब कि तक्षशिला में उपद्रवियों द्वारा आग लगा दी गई। तो यह खबर पढ़ते ही लेखक को हामिद खान याद आ गया और उन्होंने उस समय भगवान से विनती की, प्रार्थना की, क्योंकि यह खबर पढ़कर वे व्याकुल हो गए थे। तो उन्होंने भगवान से विनती की, प्रार्थना की कि हे भगवान, मेरे हामिद खान की दुकान को इस आगजनी से बचा लेना, कि मेरे हामिद खान की दुकान को इस आगजनी, यानी कि ये जो आग लगी है, इससे बचा लेना। उन्होंने भगवान से हाथ जोड़कर विनती की। अभी दो साल ही तो बीते हैं जब मैं तक्षशिला के पौराणिक खंडहर देखने गया था। लेखक दो साल पहले तक्षशिला में गए थे और वहाँ वे क्यों गए थे? वहाँ के पौराणिक खंडहर देखने के लिए गए थे। पौराणिक होता है बहुत ही पुराने, खंडहर होता है बचे हुए अवशेष। तो अभी दो साल पहले ही लेखक तक्षशिला के प्राचीन खंडहर देखने के लिए गए थे। जब वे वहाँ गए थे तो उस समय बहुत गर्मी पड़ रही थी। तो एक और कड़कड़ाती धूप, मतलब कि बहुत तेज़ धूप, दूसरी तरफ भूख और प्यास के मारे बुरा हाल हो रहा था। लेखक को जो है भूख लग रही थी और भूख के साथ साथ प्यास के मारे भी उनका बुरा हाल हो रहा था। रेलवे स्टेशन से करीब पौन मील की दूरी पर बसे एक गांव की ओर निकल पड़ा। अब लेखक जो है गाड़ी से गए थे तो रेलवे स्टेशन से करीब पौन मील, पौन मील मतलब कि मील जो है मापने की, दूरी मापने की एक इकाई होती है। तो रेलवे स्टेशन से पौन मील की दूरी पर बसे एक गांव की तरफ लेखक निकल पड़े। अब ये देखिए यहाँ पर जो है दिखाया गया है तक्षशिला, ठीक है, ये है तक्षशिला जो कि पाकिस्तान में है, ठीक है। और खंडहर क्या होते हैं? खंडहर देखिए इस तरह के होते हैं। और ये जो है तक्षशिला, यहाँ पर जो ये दिखाई गई है, ये खंडहर दिखाए गए हैं। पहले यहाँ पर यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, लेकिन बाद में यहाँ पर जो क्या है उसके केवल अवशेष ही रह गए हैं, ठीक है। तो इसे कहते हैं खंडहर।
हस्तरेखाओं के समान फैली गलियों से भरा तंग बाजार, जहाँ कहीं नज़र पड़ी धुआँ, मच्छर और गंदगी से भरी जगहें ही दिखी। कहीं कहीं तो सड़े हुए चमड़े की बदबू ने स्वागत किया। लंबे कद के पठान अपनी सहज और मस्त चाल में चलते नजर आ रहे थे। चारों तरफ चक्कर लगा लिया, पर अभी तक कोई होटल नजर नहीं आया। मन में विचार आया, इस गांव में होटल की ज़रूरत ही क्या होगी। हस्तरेखाएं क्या होती हैं? हस्तरेखाएं मतलब कि हाथ की रेखाएं कितनी पास पास होती हैं, तो इसी प्रकार से वहाँ की गलियाँ थी। ठीक है, हस्तरेखाओं के समान फैली गलियों से भरा तंग बाजार, मतलब कि वहाँ की जो गलियाँ थी बहुत ही पास पास बनी हुई थी, बहुत ही पास पास एक दूसरे से सट कर बसी हुई थी। जहाँ कहीं नज़र पड़ी धुआं, मच्छर और गंदगी से भरी जगह ही दिखी। लेखक की जहाँ भी नज़र पड़ रही थी उन्हें वहाँ पर धुआं, मक्खी, मच्छर और गंदगी ही गंदगी दिखाई दे रही थी, क्योंकि वहाँ पर पानी की कोई निकासी नहीं थी, गलियाँ बहुत ही तंग थी, तो वहाँ पर रुके हुए पानी में मच्छर पैदा हो रहे थे और इसके साथ साथ उन्हें गंदगी, मतलब कि चारों तरफ उन्हें गंदगी ही गंदगी दिखाई दी। कहीं कहीं तो सड़े हुए चमड़े की बदबू ने स्वागत किया। अभी सड़ा हुआ चमड़ा, जब कोई जानवर जैसे मर जाता है तो उसका, उस जानवर की स्किन, जो उसका, उसकी जो चमड़ी होती है उसको निकाल लिया जाता है और यदि वह चमड़ा उसका देर तक पड़ा रहे तो वो क्या होता है, सड़ने लग जाता है। तो ऐसे ही लेखक के साथ हुआ कि कहीं कहीं तो सड़े हुए चमड़े की बदबू ने भी लेखक का स्वागत किया। कहने का अभिप्राय यह है कि लेखक को चारों तरफ गंदगी और सड़ी हुई बदबू ही जो है दिखाई दी। लंबे कद के पठान अपनी सहज अलमस्त चाल में चलते नजर आ रहे थे। अब यहाँ पर जो है, जो वहाँ के पठान है, पठान किसे कहते हैं? जो मुसलमान, मुसलमानों में एक जाति होती है, ठीक है, उसी को हम पठान कहते हैं, एक तरह की जाति है। तो लंबे कद के पठान, वे लंबे होते हैं कद में, वे अपनी सहज अलमस्त चाल में चलते नजर आ रहे थे, मतलब कि बहुत ही मस्त चाल में वे चल रहे थे। चारों तरफ चक्कर लगा लिया, पर अभी तक कोई होटल नज़र नहीं आया। लेखक ने पूरे गांव का, मतलब कि चारों तरफ का चक्कर उन्होंने काट लिया, परंतु उन्हें कोई भी होटल नज़र नहीं आया, क्योंकि वे भूखे थे और प्यासे थे। तो उनके मन में एक विचार आया कि इस गांव में होटल की जरूर ज़रूरत ही क्या होगी। अचानक एक दुकान नज़र आई जहां चपातियां सेंकी जा रही थी। चपातियों की सौंधी महक से मेरे पांव अपने आप उस दुकान की ओर मुड़ गए। अपने अनुभवों से मैंने जान लिया था कि परदेश में मुस्कुराहट ही रक्षक और सहायक होती है। सो मुस्कुराते हुए मैं दुकान के अंदर घुस गया। अचानक ही लेखक को एक दुकान नजर आई।
और उस दुकान में क्या हो रहा था? उस दुकान में चपातियाँ, यानी कि रोटियाँ सेंकी जा रही थी। जब रोटियाँ सेंकी जा रही थी तो उनसे एक सौंधी महक आ रही थी मतलब कि एक मीठी खुशबू आ रही थी। सौंधी होता है मीठी महक मतलब खुशबू। तो चपातियों की सौंधी महक से मेरे पाँव खुद ब खुद उस दुकान की तरफ़ चले गए, क्योंकि लेखक भूखे थे, उन्हें भूख लगी थी। इसके लिए उस जैसे ही उसे चपातियों की महक आई, वैसे ही उसके परि, जो उसके पाँव थे खुद ब खुद उस दुकान की तरफ़ मुड़ गए। अपने अनुभवों से मैंने जान लिया था कि परदेश में मुस्कुराहट ही रक्षक और सहायक होती है। सो मुस्कुराते हुए मैं दुकान के अंदर घुस गया। अब क्या हुआ? लेखक को बहुत अनुभव था, वे जगह जगह जाते थे और उनको पता था कि परदेश में, यानी कि जब हम दूसरे देश में जाते हैं, दूसरी जगह पर जाते हैं तो वहाँ पर हमें जो है, जो हमारी रक्षा करती है और जो सहायता करती है, वो हमारे चेहरे पर जो मुस्कुराहट होती है, वही हमारी रक्षा भी करती है और वही हमारी सहायता भी करती है। तो लेखक ने भी क्या किया? लेखक भी मुस्कुराते हुए उस दुकान के भीतर चले गए। अब हम शब्दों के अर्थ जान लेंगे। आगजनी। आगजनी का अर्थ होता है उपद्रवियों द्वारा आग लगाना। अलमस्त। अलमस्त का अर्थ होता है पूरी तरह से मस्त। अलमस्त का अर्थ होता है पूरी तरह से मस्त। पौराणिक। पौराणिक का अर्थ होता है बहुत पुराने। हम इसे बहुत प्राचीन भी कह सकते हैं। पौराणिक अर्थात बहुत पुराने। खंडहर, टूटे फूटे अंश, मतलब एक इमारत होती है, जब वह टूट जाती है तो उसके जो टूटे फूटे अंश रह जाते हैं उसे हम खंडहर कहते हैं। हस्तरेखा, हाथ की लकीर। हस्त मतलब हाथ, रेखा मतलब लकीर, हाथ की लकीर। सौंधी, सौंधी का अर्थ होता है मीठी। रक्षक, रक्षा करने वाला। तो विद्यार्थियों, मैं उम्मीद करती हूँ कि हामिद खान कहानी का जो भाग हमने आज पढ़ा है आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। धन्यवाद।